Hello everyone, welcome to our channel Lata Shikshan Sansthan. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी Jharkhand Gk GS का प्रैक्टिस सेट 19। इससे पहले मैं 18 प्रैक्टिस सेट करवा चुकी हूँ। आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 19, जिसमें हमारा टारगेट है 400 प्लस क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाना। यह सेशन या प्रैक्टिस सेट Jssc Cgl के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Jssc Cgl के लिए स्पेशल है। साथ ही अगर आप झारखंड के किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, झारखंड पुलिस, एसआई कांस्टेबल, तो इन सभी एग्जाम्स के लिए भी आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा ये सेशन। तो इस सेशन को देखना ना भूलें। अगर पहले की भी वीडियो नहीं देखे हैं तो उन सभी वीडियो को भी आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में सारे वीडियो अभी भी हैं। और ये प्रैक्टिस सेट जो है हमारा 400 प्लस क्वेश्चन का टारगेट था, वो अब कंप्लीट होने जा रहा है। अब ये कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद फिर से मैं एक नए सिरे से क्लास को लेकर आऊँगी और बहुत ही बेहतरीन क्लास आपको देखने को मिलेगा। तो चैनल के साथ इसी तरह से बने रहें जो पहले से जुड़े हुए हैं, और जो नए हैं वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरह से झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास आपको हमेशा देखने को मिले और जब भी मैं क्लास अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, एक दू-, एक दूसरे के साथ शेयर करें, ताकि उन्हें भी हमारे झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास मिल सके। तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं समय का बचत करते हुए। आज का हमारा सेशन है Jharkhand Gk GS का प्रैक्टिस सेट 19। फर्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, झारखंड की किस नदी को देवनद नदी के नाम से भी जाना जाता है? Option A Damodar, Mayurakshi, Swarnarekha, Ganga. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer. Jharkhand की दामोदर नदी को देवनद नदी के नाम से भी जाना जाता है और ये दामोदर नदी जो है वो झारखंड की सबसे लंबी नदी है। लंबी नदी के साथ साथ दामोदर नदी को दामोदर नदी झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी भी है। कहाँ से निकलती है? तो ये नदी आपकी निकलती है लातेहार के टोरी क्षेत्र से, लातेहार जिले के टोरी क्षेत्र से निकलती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number A is right answer. अगला क्वेश्चन है, मुनीडीह जलप्रपात कहाँ स्थित है? Option A Bokaro, Ranchi, Giridih, Dhanbad. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D is right answer. Munidih जलप्रपात आपका धनबाद डिस्ट्रिक्ट में स्थित है।
सभी क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए गए हैं और ये बात मैं हर वीडियो में बताती हूँ कि जब भी आप प्रैक्टिस करें, वीडियो को देखें तो पहले खुद से आंसर करने की कोशिश करें, उसके बाद ही हमारे आंसर को देखें। इससे होगा कि आपका, आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी कैसी है, आप कितने क्वेश्चन का आंसर सही कर पा रहे हैं। तो सबसे पहले खुद से आंसर करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद ही हमारे आंसर को देखें और सुने। अगला क्वेश्चन है, झारखंड में जौ का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? किस चीज़ का? जौ का। झारखंड में जौ का सर्वाधिक उत्पादन होता है। ऑप्शन नंबर ए है हजारीबाग, रांची, दुमका, पलामू। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number D is right answer. Jharkhand में जौ का सबसे अधिक उत्पादन जो है आपका पलामू डिस्ट्रिक्ट में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारसनाथ अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? Option A Giridih, Bokaro, Hazaribagh, Ranchi. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer, यानी कि इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ए, गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में आपका पारसनाथ अभ्यारण्य स्थित है। पारसनाथ क्या है? पारसनाथ पहाड़ी है, झारखंड की सबसे ऊंची पहाड़ी है और यह केवल झारखंड की ही नहीं बल्कि झारखंड बिहार दोनों को मिला करके सबसे ऊंची पहाड़ी जो है आपका पारसनाथ पहाड़ी है। पारसनाथ पहाड़ी को ही कहा जाता है सम्मेद शिखर। सम्मेद शिखर के नाम से पारसनाथ पहाड़ी को जाना जाता है। और इसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई है समुद्र तल से तेरह सौ पैंसठ मीटर। तो ये भी आप याद रखेंगे कितना है, तेरह सौ पैंसठ मीटर है पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई। ये तो हम लोगों ने जाना पारसनाथ पहाड़ी के बारे में थोड़ा सा। अब पारसनाथ अभ्यारण्य जो है इसकी स्थापना कब हुई? तो पारसनाथ अभ्यारण्य की स्थापना सन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में हुई। कब? सन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में पारसनाथ अभ्यारण्य की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, सूर्यकुंड मेला का आयोजन किस जिले में किया जाता है? Option A Ranchi, Giridih, Hazaribagh, Bokaro. तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number C is right answer, यानी कि हजारीबाग डिस्ट्रिक्ट में सूर्यकुंड का मेला लगता है। और झारखंड का सबसे गर्म जलकुंड जो है वह सूर्यकुंड जलकुंड है और वह हजारीबाग में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरिया पहाड़ियों पहाड़ियों की बोली क्या कहलाती है? यानी कि सोरिया पहाड़िया आपकी एक जनजाति है और सोरिया पहाड़िया की बोली क्या है, भाषा क्या है? Option A Kurukh, option B Malto, option C Asuri, option D Sadan. तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number B is right answer. Sauria Paharia जनजाति का बोली है मालतो और ये मालतो बोली जो है वह कुड़ुक भाषा से काफ़ी मिलती जुलती भाषा है। अब कुड़ुक किन की भाषा है, कौन सी जनजाति की भाषा है? तो कुड़ुक भाषा जो है आपका उरांव जनजाति की भाषा है। उरांव जनजाति की भाषा कौन सी है? कुड़ुक भाषा है। और ये कुड़ुक भाषा मालतो बोली से काफ़ी मिलती जुलती है, अर्थात मालतो बोली जो है, मालतो भाषा जो है कुड़ुक भाषा से मिलती जुलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में लोक सेवा आयोग ने राज्य में नियुक्तियों नियुक्तियों के लिए पहली प्रतियोगिता का आयोजित की थी। यानी कि हमारे झारखंड में जो लोक सेवा आयोग की परीक्षा होती है Jpsc की, तो Jpsc का परीक्षा कब आयोजित किया गया था प्रथम बार? ऑप्शन ए पंद्रह अगस्त दो हज़ार, अट्ठाईस अगस्त दो हज़ार एक, अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार तीन, सत्रह अगस्त दो हज़ार तीन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D is right answer. यानी कि सत्रह अगस्त 2003 को झारखंड में पहली बार लोक सेवा आयोग की परीक्षा का आयोजित आयोजन किया गया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित एकमात्र लोकसभा सीट है। ऑप्शन ए पल, पलामू, चतरा, दुमका, गोड्डा। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number A is right answer. Jharkhand में अनुसूचित जाति के लिए एकमात्र लोकसभा सीट जो आरक्षित है वो कौन सा है आपका? पलामू है। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, झारखंड का एकमात्र कृषि विश्वविद्यालय बिरसा कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई? ऑप्शन ए 1970, ऑप्शन बी 1975, ऑप्शन सी 1981। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number C is right answer. Jharkhand में एकमात्र कृषि विश्वविद्यालय है वो कौन सा विश्वविद्यालय है? तो वह है बिरसा कृषि विश्वविद्यालय। और इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में हुई।
और बिरसा कृषि विश्वविद्यालय आपका कहाँ स्थापित है? तो आपका रांची डिस्ट्रिक्ट में बिरसा कृषि विश्वविद्यालय स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित दीपिका कुमारी किस राज्य के रहने वाली है? Option A Bihar, Bengal, Jharkhand, Orissa. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C is right answer. Deepika Kumari Jharkhand की रहने वाली है और इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब दीपा दीपिका कुमारी है कौन? तो ये एक बहुत बड़ी तीरंदाजी है। दीपिका कुमारी झारखंड की एक तीरंदाजी है और इनका संबंध है झारखंड से, झारखंड की रहने वाली है और इनका संबंध किस खेल से है? तो तीरंदाजी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का शिमला के नाम से कौन सा शहर जाना जाता है? अर्थात झारखंड का शिमला किस शहर को कहा जाता है? Option A Ranchi, Hazaribagh, Bokaro, Dhanbad. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer. Jharkhand के रांची डिस्ट्रिक्ट को, रांची शहर को झारखंड के शिमला के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, जहांगीर ने नागवंशी राजा दुर्जन साल को कौन सी उपाधि प्रदान की थी? Option A Karan, option B Singh, option C Rai, option D Shah. तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number D is right answer. Jahangir ने नागवंशी राजा जो दुर्जन साल थे उन्हें शाह की उपाधि से सम्मानित किया था, उन्होंने ही शाह की उपाधि उन्हें दी थी। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन में, मुंडा विद्रोह का प्रारंभिक स्वरूप था। क्या था मुंडा विद्रोह का प्रारंभिक स्वरूप? सुधारवादी, आदर्शवादी, व्यक्तिवादी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer. Munda विद्रोह का प्रारंभिक स्वरूप था सुधारवादी। मुंडा विद्रोह का प्रारंभ कब हुआ था? तो इसका प्रारंभ हुआ था सन अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में और इसके नेतृत्वकर्ता थे भगवान बिरसा मुंडा जी। अगला क्वेश्चन है, तिलका मांझी द्वारा गांव में विद्रोह का संदेश किस माध्यम से भेजा जाता था? ऑप्शन ए सखुआ यानी साल के पत्ते से, ऑप्शन बी महुआ पत्ता से, ऑप्शन सी पान पत्ता से, ऑप्शन डी पीपल पत्ता से। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या होगा आपका? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A is right answer. Tilka Manjhi द्वारा गांव में विद्रोह का संदेश पहुंचाने के लिए सखुआ के पत्ते का प्रयोग करते थे, यानी कि सखुआ के पत्तों के माध्यम से गांव वालों तक विद्रोह का संदेश पहुंचाया करते थे। कौन? तो आपके तिलका मांझी। गांव वालों का मतलब है कि गांव में पहुंचाने का मतलब है कि उस समय के जनजाति जो भी अंग्रेज़ों के शोषण में थे, जो अंग्रेज़ों के विरोध लड़ाई लड़ रहे थे, उन आम जनताओं तक पहुंचाने के लिए, उस विद्रोह का संदेश पहुंचाने के लिए तिलका मांझी ने सखुए के पत्ते का प्रयोग क्या करते थे। अगला क्वेश्चन है, सोन नदी झारखंड के किस जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? ऑप्शन ए पलामू, गढ़वा, लातेहार या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number B is right answer. Son नदी झारखंड के गढ़वा जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है और यह कहाँ से निकलती है? तो मध्य प्रदेश के अमरकंटक पहाड़ी से निकलती है। मध्य प्रदेश के एमपी के अमरकंटक पहाड़ी से सोन नदी निकलती है और हमारे झारखंड में आकर गढ़वा जिले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का कौन सा खान एशिया की सबसे बड़ी लोहे की खान है? यानी कि झारखंड का कौन सा ऐसा खान है जो कि एशिया का सबसे बड़ा लोहे का खान है? ऑप्शन ए गुआ पहाड़, किरीबुरू, नोवामुंडी, कोटवार। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number C is right answer. Jharkhand का नोवामुंडी लोहे के खान जो है वो एशिया का सबसे बड़ा लोहे की खान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, heavy engineering H E C H E C Jharkhand के किस शहर में स्थापित है? ऑप्शन ए रांची, धनबाद, जमशेदपुर, बोकारो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer. Heavy engineering corporation जो है एच ई सी वह आपका झारखंड के रांची डिस्ट्रिक्ट में स्थापित है। और रांची में कहाँ है? तो रांची में आपका रांची के हटिया नामक स्थान में यह कंपनी स्थापित है H E C. Next question है, झारखंड से गुजरने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग ग्रैंड ट्रंक रोड को किस नाम से जाना जाता है? यानी कि जीटी रोड को। ग्रैंड ट्रंक रोड जो है झारखंड में प्रवेश की है, झारखंड से गुजरती है, तो जीटी रोड को किस नाम से जाना जाता है? N H one, N H two, N H three, N H six. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number B is right answer, यानी कि एन एच टू जिसे ग्रैंड ट्रंक रोड कहा जाता है, जीटी रोड कहा जाता है, ये झारखंड से होकर गुजरती है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? यानी कि हमारे झारखंड राज्य की, केवल झारखंड राज्य की ही नहीं बल्कि जितने भी राज्य है तो उस राज्य के मुख्यमंत्री की, चीफ मिनिस्टर की नियुक्ति कौन करती है, कौन करते हैं? और ये है आज का आपका लास्ट क्वेश्चन। ये है आपके सामने चार ऑप्शन। ऑप्शन नंबर ए प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति, राज्यपाल, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C is right answer, यानी कि किसी भी राज्य में राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति उसी राज्य के राज्यपाल द्वारा किया जाता है। अर्थात झारखंड के मुख्यमंत्री की नियुक्ति झारखंड के राज्यपाल करते हैं, गवर्नर करते हैं। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो ये रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। कैसा लगा आज का क्लास आपको, आज का सेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कहीं कुछ डाउट रह गया, कुछ पूछना रह गया तो पूछ सकते हैं आप, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं किसी तरह का कोई डाउट हो तो। और अगर वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो लाइक कीजिएगा, जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास इसी तरह से देखने को मिले। और अगर चैनल में नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि जब भी मैं क्लास अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।